हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दोस्तों हम पढ़ेंगे गणित के 10 महत्वपूर्ण सवालों को डिस्कस करेंगे दोस्तों। और ये सभी सवाल दोस्तों BPSC TRE 3 का एग्जाम है या आपका RAILWAY का एग्जाम हो या एसएससी का एग्जाम हो, तीनों एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है दोस्तों, एक टैंक 5 मीटर लंबा है और 4 मीटर चौड़ा है और उसकी ऊंचाई कितना दिया है दोस्तों, 3 मीटर दिया है। तो कहता है कि उस टैंक में कितना पानी आएगा। तो दोस्तों टैंक में कुल कितना पानी आएगा, इसका ये मतलब हुआ कि टैंक में पानी जब भरा जाएगा तो स्थान घेरेगा। तो स्थान घेरने की बात जब आती है दोस्तों तो आयतन निकाला जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों हम टैंक का आयतन निकालेंगे। तो टैंक का आयतन हो जाएगा लंबाई गुणते चौड़ाई गुणते ऊंचाई हो जाएगा। तो दोस्तों लंबाई कितना दिया है 5 मीटर, चौड़ाई कितना दिया है 4 मीटर और ऊंचाई कितना है 3 मीटर। गुणा कर देंगे, पाँच चौक बीस, बीस तिया कितना हो जाएगा दोस्तों 60 हो जाएगा। और दोस्तों आयतन का मात्रक क्या होता है, घन मीटर होता है। तो 60 घन मीटर इसका सही उत्तर हो जाएगा। पहला वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। दूसरा सवाल है दोस्तों, यदि वर्ग का परिमाप 40 मीटर है तो उसका क्षेत्रफल कितना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे वर्ग का परिमाप दिया है, तो वर्ग का परिमाप होता है 4 गुणते भुजा होता है और बराबर कितना दिया है 40 मीटर दिया है। तो 4 से कैंसिल करेंगे दोस्तों कितना आ जाएगा, वर्ग की भुजा हमको पता चल जाएगा 4 दहम में 40, 10 मीटर ये वर्ग की भुजा आ गया। पूछ रहा है दोस्तों कि वर्ग का क्षेत्रफल बताइए। तो दोस्तों वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र होता है भुजा गुणते भुजा होता है। तो 10 में दोस्तों 10 का गुणा कर देंगे कितना आ जाएगा, 10 दहम में 100 आ जाएगा। 100 वर्ग मीटर ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। दूसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। तीसरा सवाल है दोस्तों, यदि a plus B plus C का मान 0 दिया है तो ए स्क्वायर बटे B C plus B square बटा सी ए प्लस सी स्क्वायर बटा ए बी का मान कितना होगा। कैसे लगाएं दोस्तों, ध्यान समझिएगा। यहाँ पे दोस्तों हम क्या करते हैं, बी सी, सी ए और ए बी का लघुत्तम ले लेते हैं। तो दोस्तों जब लघुत्तम लेंगे तो ए बी सी लघुत्तम हो जाएगा, तो बी सी से दोस्तों बी सी कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा यहाँ पे ए घाते 3 बचेगा। इसी प्रकार दोस्तों सी ए से सी ए कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बचा बी और बी में बी स्क्वायर का गुणा करेंगे कितना बचेगा बी घाते 3। इसी प्रकार दोस्तों ए बी से ए बी कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कितना सी, सी का गुणा सी स्क्वायर में करेंगे कितना बचेगा सी घाते 3 बचेगा। अब दोस्तों हम यहाँ पर ये जानते हैं जब A plus B plus C का मान 0 दिया है तब ए घाते 3 प्लस बी घाते 3 प्लस सी घाते 3 का मान कितना होता है तीन ए बी सी के बराबर होता है। तो दोस्तों इसी का मान जो है हम तीन ए बी सी जो है इसमें रख देते हैं। तो यहाँ रखेंगे तीन ए बी सी बटा कितना हो जाएगा ए बी सी, तो ए बी सी से ए बी सी कैंसिल हो जाएगा, कितना बचेगा दोस्तों 3 बचेगा। 3 दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन 2 जो है इसका मैच कर रहा है।
चौथा सवाल है दोस्तों, 20% तथा 5% के दो क्रमवार बट्टे किस एकमात्र बट्टे के समतुल्य है? तो दोस्तों समतुल्य बट्टा निकालने के लिए यहाँ पे सूत्र लगाया जाता है x plus y minus x y बटा हंड्रेड। एक्स क्या है दोस्तों यहाँ पे 20% है, वाई क्या है 5% है। तो 20 गुणते 5 और बटा कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा। 20 और 5 कितना होगा दोस्तों, 25 माइनस बीस पंचे सौ, सौ सौ कैंसिल हो जाएगा, बचेगा एक। पच्चीस में एक घटाएंगे दोस्तों कितना आएगा, 24%। तो दोस्तों 24% इसका सही उत्तर हो जाएगा। दूसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। पांचवा सवाल देखते हैं दोस्तों, दो संख्याएं इक्कीस और दस के अनुपात में है, यदि उनका मस ग्यारह दिया है तो संख्याओं का योगफल कितना होगा? कैसे निकालें दोस्तों, ध्यान समझिएगा। यहाँ पे पहले हम वो दो संख्या पता कर लेते हैं। तो दोस्तों पहली संख्या निकालने के लिए क्या करेंगे, इस इक्कीस में ग्यारह का गुणा कर देंगे। तो इक्कीस में ग्यारह का गुणा करेंगे तो ग्यारह एक का ग्यारह हासिल लगा एक, ग्यारह दूना बाईस और एक तेईस हो जाएगा। दूसरी संख्या निकालेंगे दोस्तों, फिर क्या करेंगे, इस दस को ग्यारह में गुणा कर देंगे तो दस गुणते ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह दहम्मा एक सौ दस हो गया। अब दोस्तों दोनों संख्याओं का योग पूछ रहा है तो दोनों को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो एक हो जाएगा, तीन एक चार हो जाएगा, दो और एक तीन, तीन सौ इकतालीस इसका सही उत्तर हो जाएगा। दूसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। सवाल नंबर छठवां है दोस्तों, पंद्रह हजार व्यक्तियों के एक सर्वे में पाया गया कि तीन हजार कॉफ़ी पीना पसंद करते हैं। एक वृत्त चित्र में इस वर्ग का त्रिज्यखंड का कोण कितना होगा? तो दोस्तों इस टाइप का सवाल जब भी एग्जाम में आएगा तो कैसे लगाएंगे। यहाँ पर दोस्तों कुल कितने व्यक्ति हैं, पंद्रह हजार व्यक्ति हैं, जिसमें से तीन हजार जो है कॉफ़ी पीना पस-, पसंद करते हैं। तो तीन हजार जो है कॉफ़ी पीना पसंद करते हैं कितने में दोस्तों, पंद्रह हजार में से। अब यहाँ पे दोस्तों त्रिज्यखंड का कोण पूछ रहा है, तो दोस्तों हम पूरा कोण जानते हैं कितने अंश को होता है, तीन सौ साठ अंश को होता है। तो तीन सौ साठ का यहाँ पे गुणा कर देंगे, इसी को दोस्तों सॉल्व कर लेते हैं। एक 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 इससे कट जाएगा, तो तीन एक का तीन, तीन पच्चे पंद्रह, कितना बचा दोस्तों तीन सौ साठ बटा कितना बचा यहाँ पे पाँच। कैंसिल करेंगे, पाँच सते पैंतीस हो जाएगा, पाँच दूनी दस। तो दोस्तों त्रिज्यखंड का कोण कितना आएगा, बहत्तर डिग्री आएगा। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। सवाल नंबर सातवां है दोस्तों, एक सिक्के को उछालने पर चित आने की प्रायिकता बताइए। तो दोस्तों चित को क्या कहा जाता है, हेड कहते हैं। चित को क्या कहते हैं, सिक्के में हेड कहा जाता है। तो दोस्तों जब एक सिक्के को उछाला जाता है तो यहाँ पे पूछ रहा है चित आने की प्रायिकता बताइए। हम दोस्तों जानते हैं सिक्के में कितने पहलू होते हैं, दो पहलू होते हैं। तो एक चित आने की प्रायिकता कितनी हो जाएगी, तो दो पहलू होते हैं तो दो से भाग कर देंगे। तो दोस्तों जब एक सिक्का उछालेंगे तो चित कितनी बार आएगा, एक ही बार दिखाई पड़ेगा, तो ऊपर लिख देंगे एक। तो एक सिक्के को उछालने पर चित आने की प्रायिकता कितनी होगी दोस्तों, एक बटा दो होगा। दूसरा वाला इसका उत्तर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों।
एक सिक्के को उछालने पर पट आने की प्रायिकता बताइए। तो दोस्तों पट को क्या कहते हैं? टेल कहते हैं। सिक्के में पट को टेल कहा जाता है। तो दोस्तों जब एक सिक्के को हम उछालेंगे तो पट कितनी बार आएगा? एक ही बार आएगा। और सिक्के में कुल कितने पहलू होते हैं? दो पहलू होते हैं, तो दो से भाग कर देंगे, पट दोस्तों एक ही बार आता है। तो एक सिक्के को उछालने पर पट आने की प्रायिकता कितनी होगी? एक बटा दो होगी। दूसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर नौवां है, 25 सेंटीमीटर के घन से 5 सेंटीमीटर के कितने घन जो है काटे जा सकते हैं? तो दोस्तों यहाँ पे एक बड़ा घन है जो 25 सेंटीमीटर का है और इससे जो है 5-5 सेंटीमीटर का घन काटना चाहता है, तो पूछ रहा है कुल कितने घन कटेंगे। तो दोस्तों घनों की संख्या निकालने के लिए क्या करेंगे, बड़े घन का आयतन, बड़े घन का आयतन बटे क्या लिखेंगे दोस्तों, छोटे घन का आयतन लिखेंगे, छोटे घन का आयतन। तो दोस्तों बड़े घन का आयतन निकालने के लिए भुजा घाते तीन होता है, तो 25 गुणते 25 गुणते 25 लिख लेंगे बटा छोटे घन का आयतन 5 सेंटीमीटर भुजा है तो भुजा घाते तीन होता है, तो 5 गुणते 5 गुणते 5 कैंसिल करेंगे दोस्तों यहाँ पे पचहम पच्चीस, पचहम पच्चीस हो जाएगा, फिर पचहम पच्चीस, तीन पाँच का गुणा करेंगे दोस्तों कितना आ जाएगा, 125 आ जाएगा। तो दोस्तों 5 सेंटीमीटर के कुल कितने घन काटे जा सकते हैं, 125 घन काटे जा सकते हैं। चौथा वाला इसका उत्तर सही हो जाएगा। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।